नमस्कार, स्वागत है आपका inkhabar में। इस साल Sharad Purnima पर साल का आखिरी चंद्र ग्रहण लगने जा रहा है। माना जाता है कि purnima के दिन गंगा स्नान और दान का विशेष महत्व होता है, लेकिन Sharad Purnima के दिन धन की देवी माता लक्ष्मी की भी पूजा की जाती है। हिंदू पंचांग के अनुसार अश्विन माह में आने वाली purnima को Sharad Purnima के नाम से जाना जाता है। माना जाता है कि Sharad Purnima के दिन चंद्रमा धरती के सबसे निकट होता है। इस दिन चंद्रमा अपनी सोलह कलाओं से परिपूर्ण होता है। साथ ही इस बार चंद्र ग्रहण भी 28 अक्टूबर यानी कि शनिवार को लगने जा रहा है, जो कि भारत में भी दिखाई देगा। मान्यता के अनुसार इस दिन चंद्रमा से निकलने वाली किरणों से अमृत की वर्षा होती है, इसीलिए इस दिन चंद्रमा को भोग में खीर अर्पित की जाती है। फिर उस भोग को खुले आकाश के नीचे रखा जाता है, जिससे कि भोग में चंद्रमा की रोशनी पड़ सके और जीवन अमृतमय हो सके। purnima तिथि इस बार 28 अक्टूबर शनिवार को सुबह चार बजकर सत्रह मिनट पर शुरू होगी और तिथि का समापन 29 अक्टूबर रविवार को दोपहर एक बजकर तिरपन मिनट पर होगा। इस साल Sharad Purnima 28 अक्टूबर को पड़ रही है। Sharad Purnima की रात खीर बनाना बेहद शुभ माना जाता है। ज्योतिषों की माने तो ग्रहण का सूतक काल लगने से पहले ही खीर बना लेना चाहिए। इस दिन सूतक शुरू होने से पहले खीर में तुलसी का पत्ता डाल दें। नहीं, चंद्र ग्रहण शुरू होने से पहले इस खीर को आप चंद्रमा की रोशनी में रख सकते हैं, लेकिन ध्यान रहे कि ग्रहण शुरू होने से पहले खीर को वहां से हटा लें। चंद्र ग्रहण से पहले यानी सूतक काल में यदि आप खीर को चंद्रमा की रोशनी में रखते हैं तो इस बात का ख्याल रखें कि खीर उतनी ही बनाएं जो ग्रहण शुरू होने से पहले ही खत्म हो जाए। Sharad Purnima पर आपको क्या काम करना है, आइए जानते हैं। पहला, आर्थिक समस्या को दूर करने के लिए Sharad Purnima की रात में मां लक्ष्मी की विधिवत पूजा करें, साथ ही उन्हें पांच कौड़ियां अर्पित करें। दूसरा, नौकरी व्यापार में सफलता पाने के लिए भी Sharad Purnima के दिन मां लक्ष्मी और हनुमान जी के सामने चौमुखी दीपक जलाएं। तीसरा, Sharad Purnima के दिन तुलसी माता की पूजा करना शुभ होता है। इस दिन शाम के समय मां तुलसी की पूजा करें। 28 से 29 की रात को लगने वाला चंद्र ग्रहण भारत में दिखाई देगा। चंद्र ग्रहण 28 अक्टूबर की रात ग्यारह बजकर बत्तीस मिनट पर शुरू होगा। इस दौरान 29 अक्टूबर की रात एक बजकर पाँच मिनट से शुरू होकर दो बजकर चौबीस मिनट पर खत्म होगा, यानी कि ये एक घंटा उनतीस मिनट का होगा। इस ग्रहण का सूतक काल 28 अक्टूबर की शाम चार बजकर पाँच मिनट पर लग जाएगा। ये ग्रहण मेष राशि और अश्विनी नक्षत्र में लगने जा रहा है। अभी के लिए फिलहाल इतना ही। जल्द वापस आएंगे तमाम जानकारियों के साथ। तब तक के लिए बने रहिए inkhabar पर।